सब्सक्राइब कीजिए डिजी कोशिक चैनल को और बेल आइकन को दबा दीजिए सबसे पहले लेटेस्ट टेक्नोलोजी वीडियो टेक्टिक लिए दोस्तो ज्यादा कुछ नहीं बोलूंगा सिर्फ इतना ही बोलूंगा आज का लिस्ट में जो भी आप्स है ये आप्स में से कुछ आप्स बहुत ही अच्छा और ये लिस्ट में कुछ इंट्रेस्टिंग आप्लिकेशन भी है डूस्तो सबसे पहले आपको बता दो आज का लिस्ट में जो भी आप्स है ये ये सारे के सारे अपस का लिक्ट आपको वीडियो का डिस्किप्शन में मिल जाएगा आप उहां से डाउनलोड कर सकते हैं तो दोस्तो लिस्ट में सबसे पहले जो आपके बारे मैं आपको बताऊंगा यह आपका नाम है Do It Later दोस्तो यह आप्लिकेशन को यूज करके आप SMS बूप करके इमेल, Facebook पोस्ट, ट्वीट यह सब को सेडियूल कर सकते हैं और उसके साथ साथ reminder भी set कर सकते हैं यहाँ पर यह प्लास आइकन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सारे के सारे options मिल जाएगा सेडियूल करने के लिए As the example आप अगर Facebook पोस्ट को सेडियूल करना चाते हैं तो आप simply यह Facebook आइकन में क्लिक कीजिए और उसके बाद आप अपका Facebook आकाउन से sign in कर लिए देन आपका पोस्ट लिखकर आप यहाँ पर date and time set कर दीजिए जब आप यह post को publish करना चाते हैं तो बस दोस्तो हो गया है अभी यह post आपका set किया हुआ time में automatically publish हो जाएगा तो यह बहुत ही अच्छा application है आपके लिए काफी useful हो सकता है अगर आप follow this social media से updated रहना चाते हैं तो दोस्तो लिस्ट में जो next application है यह application का नाम है Wi-Fi router setup page दोस्तो अभी सभी router के साथ mobile application नहीं मिलता है लेकिन यह application को use करके आप आपका router को पूरा के पूरा तो नहीं थोड़ा बहुत आप smart बना सकते है बहुत ही simple application है आप जो भी Wi-Fi से connected रहेंगे तो आप यह application को open करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते है यहाँ पे आपका device के बारे में कुछ information और आपका router के बारे में कुछ information जैसा की router का default ID address, username, password, etc और यहाँ पे आपको configuration ओपेज का नाम से भी एक option मिल जाएगा यहाँ पे click करके आप directly router setup page को open कर सकते है जो भी company का router है तो definitely यह भी एक useful application है आपको बार बार ब्राज़र में router setup page को open करने के लिए आपको लंबा सा IP address type करने का कोई जरुवत नहीं है यह application आपका काम को थोड़ से असन बना देगा अब दोस्तो लिच्ट में जो next application है यह application का नाम है Samosa Audio Clips and Gips for Chat यह application का नाम ऐसा की हो है वो ही मैं आपको बताता हूँ दोस्तो ऐसे अभी बहुत सारी keyboard application के साथ ही बहुत सारी Gip Image का collection मिल जाता है और Gip Image के लिए बहुत सारे अलग-अलग application भी है लेकिन वहाँ पे आपको maximum cartoon and English movies, English videos का Gip and Audio Clips क्लिप मिलेगा लेकिन यह Samosa Audio Clips and Gips app में आपको बिल्कुल Indian flavor मिलेगा दोस्तो यह application को open करने के बाद आप यहाँ पे select कर सकते है जो कि आपको कौन-कौन सा language में आपको Gip Image and Audio Clips जाहिए और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ आपको दो अलग-अलग separate tabs मिलता है Audio and Gip Images के लिए और उसका अंदर भी बहुत सारे अलग-अलग category मिल जाता है यहाँ पे trending, new, latest, actors, movies, बहुत सारे अलग-अलग options है आप यहाँ पे browse करके भी ढूम सकता है और दोस्तों collection का बात करें तो just awesome, really great job आपको बिल्कुल latest movies, videos, even latest launch वा टेलर से भी आपको Gip Images and Still Photos मिल जाएगा और audio clips के लिए भी same है यह सारे के सारे options आपको audio clips मिल जाएगा और यहाँ पे आपको facebook, whatsapp, messenger, hike, etc. में share करने के लिए भी options यहाँ पे मिल जाता है और आप यहाँ से यह सब audio clips and Gip Images को आप directly download भी खर सकता है और यहाँ से यह आप audio clips को as a ringtone भी set कर सकता है और दोस्ता आप अगर यह आप में कुछ contribute करना चाते है यानि आप अपका खुद का कोई audio clips या तो Gip Images यह आप में और लोगों के साथ स्यार करना चाते है तो वो भी आप कर सकते है तो दोस्तो ओवराल आप यह आप के साथ अप Indian flavor में Gip Images and audio clips के साथ आपका friends and family के साथ messaging and chatting experience कर सकते है ठ्राइड इस आप यह भी आपको अच्छा लएगा दोस्तो लीश्ट में next application है एक wallpaper application जैसे कि मैं आपको हर महिने एक अच्छा wallpaper application के बारे में बताता हूँ तो आज भी बताऊंगा लिकिन यह wallpaper application फुरुस अलग है यह एक live wallpaper application है यह आपका नाम है Spirly Live Wallpaper यहाँ पे themes option में आपको बहुत सरे अलग अलग patterns के साथ live wallpapers मिल जायागा सभी wallpaper free है यहाँ यहाँ यह सारे के सारे wallpapers देखने में बहुत ही अच्छा लगता है और wallpaper में touch होने के साथ साथ movement भी होता है और यहाँ पे आपको मिल जाता है setting option यहाँ से आप चाहे तो automatically time के साथ साथ randomly wallpapers change होने के लिए order set कर सकता है touch screen reaction को on off कर सकता है motion speed को भी कम जादा कर सकता है और उसका backup बना के भी रख सकता है और बाद में उसको restore भी कर सकता है यह सभी के सभी free में और उसके साथ साथ आप अगर और भी ज्यादा कुछ customize करना चाहते है तो उसके लिए आपको free media मिल जायागा और आपको paid version में जाना पड़ेगा तो आप वो भी कर सकते है अगर आपको paid app को free में legally download करना है तो उसके लिए भी आपको यह video का description में आपको और एक वीडियो का link मिल जाएगा तो आप वो वीडियो देख सकते है overall यह application बहुत ही अच्छा है एक live wallpaper application है बहुत सरे अलगलग options के साथ और वो भी maximum free में and guys don't forget to check my best wallpaper application 2017 वीडियो link in the video description ओके list में अगला application का नाम है nox app plus दोस्तों यह जो application है यह application को use करके आप एक ही साथ एक ही application का दो बर करके clone बना सकते है यानि जैसे कि as example instagram app को आप आपका phone में install किया तो वो एक है और यह nox app plus का मदद पे आप और दो बाद उसका clone बना सकते है total तीन account सब बना सकते है दोस्तों इसे लबब भी बहुत सरे application है clone app बनाने के लिए लेकिन यह application का खास बात है यह application बिल्कुल ads free है और user interface बहुत ही simple है यहाँ पर यह plus icon में click करेंगे तो आपका phone में install हुआ सारे के सारे apps का list यहाँ पर आ जाएगा और यहाँ से आप कोई भी application को select कीजिए और यहाँ पर create multi apps option में click कीजिए as the example मैं यहाँ यहाँ पर वर्टेप पुछलेट किया तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर वर्टेप का और एक clone वर्टेप इंस्टल्ड हो गया है एगेन आप ऐसे ही और एक के करके clone बना सकते है और यहाँ से आप Simply WhatsApp का और एक account बनाके यूज कर सकते है यहाँ पर है setting का icon यहाँ से क्लिक करके आप यहाँ से notification का option से आप यह सब clone app का notification को on up कर सकते है यह application में अलग से एक pattern log भी यूज कर सकते है और यह app का main page से यह सब clone application को ऐसे ही आप long tap करके ड्रेक गर के आप आपका हिसाब से organized तरीके से रख सकते है यह सब clone app का shortcut बना के home skin में भी रख सकते है rename भी कर सकते है और आप चाहे तो बाद में clone app को remove कर सकते है overall काफी अच्छा simple user interface के साथ ads free application है कोई भी apps और games का clone मनाने के लिए आप try करके देख सकते है दोस्तो next app का नाम है clipboard action दोस्तो यह app आज का list में मेरा one of the favorite application है यह app को use करके आप basically clipboard में कुछ extra functionality को पाने के लिए आप use कर सकते है और साथी साथ यह बहुत ही अच्छा useful application है और काफी smart and intelligent भी है दोस्तो simply आप जब कोई text को copy करते है clipboard में तब वो copy तो हो जाता है और उसको आप बाद में दूसरा कहाँ पे paste कर सकते है लेकिन यह application को अगर आप install करके रखेंगे तब simply कोई भी text को copy कीजिए और वो copy करने के साथ तब वो notification बार में आ जायेगा और ऐसे ही आप दो finger से swipe down करेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ अलग-अलग options मिल जायेगा यहाँ पे directly share का option है आप इसको internet में भी search कर सकते है अगर कोई address या तो कोई location का नाम है तो आप उसको directly map में open कर सकते है और अगर आपको select किया हुआ text में कोई दूसरा कोई language है तो उसको आप translate भी कर सकते है और उसके बाद यहाँ पे आपको speak का भी option मिल जायेगा यह option से आप select किया हुआ text को as a audio play कर सकते है और यहाँ पे दूस्तों last में यहाँ और एक icon है और यहाँ पे आपको आपका copy किया हुआ text को यूर कोड में convert करने के लिए भी option मिल जायेगा इसे लाब हाँ अगर आपका copy किया हुआ text में कोई link रहाएगा तो उस link को browser में open करने के लिए भी option मिल जायेगा और यहाँ पे url shortener का भी option मिल जाता है यानि लंबा सा url को छोटा करने के लिए अगर अब सिर्फ aq word को copy करकर रखा है तो उस word का definition यहाँ पीछ होगा अगर copy किया हुआ text में कोई currency रहेगा तो currency convert करने के लिए भी आपको यहाँ पे option मिल जायेगा अगर यहाँ पे आपका copy किया हुआ text में कोई date रहेगा तो उसके लिए आपको create events का नाम से एक option मिल जायेगा आपका phone में calendar में कोई event रिवेंडर set करने के लिए अगर copy किया हुआ text में कोई number रहेगा तो उसको call करने के लिए भी आपको direct option मिल जायेगा अगर email id रहेगा तो email भीजने के लिए भी आपको यहाँ पे direct option मिल जायेगा और अगर कोई media file का link रहेगा तो उसको download करने के लिए भी option मिल जायेगा और आप clipboard में एक की साथ बहुत सारा अलग लग लग text को copy करके रख सकते है और उसको आप ऐसे ही next next cut के देख सकते है जो कि normal clipboard में नहीं होता है overall दोस्तों यह application के बारे में और ज्यादा कुछ बोलने का जरूबत नहीं है just awesome application must try this app list में जो next application है यह camera application है और यह थोड़ा सा unique application है just for fun guys यह camera app का नाम है candy frame दोस्तों यह camera app का concept instant camera app के जैसा है आप frame का अलग-अलग frame को set कर सकते है यहां से आप date stamp को on up कर सकते है और यह option से front and back camera में switch कर सकते है और यहां पर दोस्तों और दो आइकन है यह icon में click करके आप gallery open कर सकते है और यह है आपका available frame कितना है वो check करने के लिए जैसे कि instant camera में frame use करना पड़ता है और दोस्तों यह है shutter button अभी आपको photo capture करने के लिए आपको यह shutter button पर क्लिक करना है और उसके बाद आप यहां पर देख सकते हैं यहां पर instantly photo print होके आ जाएगा और आपको जैसा instant camera में photo print करने के बाद ऐसा check करना पड़ता है तो आपको यहां पर आपका phone को check करना पड़ेगा और धीरे धीरे photo आपको दिखाए देगा और आपको यहाँ फोटो में थुआ सा इंस्टन कामERा के जैसा look भी मिलता है तो दोस्तो overall यह आपको यूज़ करके आप थुआ सा इंस्टन कामERा के जैसा फील पा सकते है आपको स्माइपपोन में तो दोस्तो ये था कुछ बेस्ट आप का लिस्ट आपको कौन कौन चाप्रिकेशन अच्छा लगा है तो वो आप कॉमेंट करके बताएए और दोस्तो वीडियो अच्छा लगया तो वीडियो को लाइक और शेयर भी किजिएगा और आप चाहे तो मेरा चैनल को भी कर सकते हैं और साथ में छोटा सा बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि आगे आने वाला सारी के सारी वीडियो का अपडेट आपको नोटिफिकेशन में मिलता रहेगा और आपको मेरा कोई भी वीडियो मिस्स नहीं होगा so once again this is goshi here and see you in the next one thank you guys thanks a lot for watching bye